तो हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से डाउटनट की क्लास में। तो जल्दी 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 सारे बच्चे आ जाइए और आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है surface area and volume, जो कि क्लास नाइन्थ के term 2 का बच्चों चैप्टर है, जिस पर अगर हम बात करें तो इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको काफी ज्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं बच्चों। तो आज हम कोन, Sphere & Hemi-Sphere के surface area पर बेस्ड उसका कॉन्सेप्ट और टॉपिक को, मतलब उस पर बेस्ड क्वेश्चन को हम सॉल्व करने वाले हैं। तो जल्दी से सारे बच्चे जुड़ जाइए, स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास को। तो जल्दी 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 से सारे बच्चे ज्वाइन कर लीजिए, एक भी बच्चा क्लास में लेट नहीं होना चाहिए। चलिए भाई, तो स्टार्ट करें। सबसे पहले surface area and volume की अगर हम बात करें बच्चों यहाँ पर, तो हमने प्रीवियस क्लास में क्यूबॉइड डिस्कस किया था, उसके बाद सिलेंडर हमने डिस्कस किया था, देन कोन का हमने फॉर्मूला शायद आई थिंक सिलेंडर ही डिस्कस हुआ है, अभी कोन बचा हुआ है। तो हम कोन, Sphere & Hemi-Sphere के surface area के बारे में इस लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं। चलिए बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर प्रोग्रेस पर एक नजर मार लेते हैं। ये सारे टॉपिक है बच्चों जिसमें सॉलिड फिगर्स क्या होते हैं, उसके बाद उनके surface area, then volume, उसके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो ये सब आई थिंक आप सभी को मालूम है, इसमें किसी को डाउट नहीं है। चलिए अब अगर बात करें बच्चों surface area of cone, right circular cone, उसके surface area पर बात करेंगे, and surface area of sphere and hemisphere, इसके बच्चों हम surface area पर बात करेंगे। चलिए तो सबसे पहले जल्दी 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 जो भी सॉलिड फिगर्स हमने पढ़े थे उनके surface area के फॉर्मूलाज को क्विक रिवाइज कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो जल्दी से एक बार अगर हम क्विक रिवाइज करें तो यहां पर क्या बनेगा, ये आपके पास क्या है बच्चों, क्यूबॉइड है। ठीक है बच्चों, अगर मैं बोलूं कि ये क्यूबॉइड है, ये सपोज करो बी है। ठीक है बच्चों, आ जाइए। तो क्यूबॉइड का अगर आपसे बोला जाए एक क्यूबॉइड का लेटरल surface area, ठीक है बच्चों, अगर हम बोले lateral surface area of cuboid क्या होता है, लेटरल surface area हमारे पास होता है टू इंटू में, मतलब कि टू एच इंटू में आपके पास एल प्लस बी, ये लेटरल surface area होता है। और अगर surface area की अगर हम बात करें, क्यूबॉइड के surface area की बच्चों बात करें, तो इसका surface area आपके पास क्या हो जाता है, ये बेसिकली आपके पास टू इंटू में एल बी प्लस में बी एच और प्लस में आपके पास एल एच आ जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये हमारे पास सेकंड चीज आती है। देन बच्चों अगर हम बात करें, ये आपके पास एक क्यूब है, ठीक है, ये आपके पास एक क्यूब है। अगर क्यूब का फाइंड करना है तो क्यूब की लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, ये तीनों चीजें बच्चों क्या होती है, मतलब कि लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीनों इसकी सेम होती है, L equal to B equal to H equal to A. अगर तीनों सेम कर दिया जाए तो वो हमारे पास क्यूब हो जाता है, उसकी फिर surface area या आपको curve surface area, lateral surface area जो भी निकालना है आप निकाल सकते हैं। क्लियर है। उसके बाद बच्चों हमने बात करी थी आपके सिलेंडर की। ठीक है बच्चों, तो सिलेंडर क्या होता है, सिलेंडर की अगर हम बात करें तो अगर आपके पास कोई आर रेडियस का और एच हाइट का कोई राइट सर्कुलर सिलेंडर है बच्चों, तो इसका अगर हम बात करें curve surface area C S A equal to होता है two into pi R H के इक्वल होता है। ठीक है बच्चों, टू पाई आर एच के इक्वल होता है। और अगर इसके total surface area T S A की बात करेंगे तो क्या होता है बच्चों, two pi R और इनटू में आपके पास एच प्लस आर के इक्वल होता है। ये आपके पास फर्स्ट हो गया, ये आपके पास सेकंड हो गया। ठीक है बच्चों, तो curve surface area two pi R H और total surface area two pi R into में आपके पास एच प्लस में आर होता है। क्लियर है बच्चों? चलिए ये बात समझ में आ गई। चलिए तो curve surface area and total surface area आपको यहां पर सिलेंडर का निकल करके आ गया। अब बच्चों मूव करते हैं अपने कोन पर। तो कोन की अगर हम बात करें तो कोन का सबसे पहली बात, इसको हम राइट सर्कुलर कोन बोलते हैं। ये इसकी रेडियस आर है, एच इसकी हाइट है, और एल को बेसिकली हम क्या बुलाते हैं बच्चों, इसको हम स्लैंट हाइट बुलाते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम बोलते हैं स्लैंट हाइट। ठीक है बच्चों, तो कोन की अगर आपको स्लैंट हाइट मालूम है तो इसका जो कर्व surface area होता है, कोन का कर्व surface area बच्चों क्या होता है, पाई इंटू आर इंटू में आपका एल के इक्वल होता है। इसका curve surface area pi R L के इक्वल आता है। और अगर इसके टोटल surface area की बात करें तो ये आपके पास क्या हो जाता है बच्चों, पाई इंटू आर और ब्रैकेट में एल प्लस आर के। जब हम बेस के एरिया को भी इंक्लूड कर लेते हैं तो टोटल surface area आ जाता है जो कि पाई इंटू आर और ब्रैकेट में एल प्लस आर के इक्वल होता है। तो ये बेसिकली बच्चों कोन का कर्व surface area और टोटल surface area आ गया। अब इस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस आपके बनते हैं एक नजर उस पर मार लेते हैं। जैसे कि अब क्वेश्चन है आपके पास एक सिलेंडर कर सिलेंड्रिकल पर बेस्ड है बच्चों। क्वेश्चन क्या है, the diameter of a roller. ठीक है बच्चों, क्वेश्चन हमने शायद प्रीवियस क्लास में आपको बताया था कि वाला डिस्कस भी करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। The diameter of a roller is 84 centimetre. एक रोलर है जिसका डायमीटर 84 सेंटीमीटर है। अगर इस रोलर की रेडियस की हम बात करें, रोलर देख पा रहे हो, रोलर किस काम में आता है बच्चों, रोलर का यूज क्या होता है कि कोई ग्राउंड है, ठीक है, उस ग्राउंड को अगर आपने बिल्कुल प्लेन कर दिया रोलर की हेल्प से तो मतलब कि उसके लिए यूज में आता है। तो ये आपका सिलेंड्रिकल शेप का होता है। ठीक है, अगर मैं बात करूं, मान लो रोलर आपके पास इसकी रेडियस कितनी है, रोलर की रेडियस की बात करें तो 84 सेंटीमीटर की डायमीटर है, तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, 84 बाई टू कर दो तो मतलब कि 42 सेंटीमीटर आपके पास रोलर की रेडियस बन जाएगी। क्या बन जाएगी बच्चों, रोलर की रेडियस आपके पास 42 सेंटीमीटर यहां से निकल के आ जाएगी। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं एंड इट्स लेंथ, अगर हम रोलर की लेंथ की बात करें बच्चों तो बेसिकली यहां से लेकर के यहां तक की जो रोलर की पूरी लेंथ है बच्चों, ये एल, इसको हम एच बोले, यहां पर लेंथ बोले, एक ही मतलब है, जो कि हमारे पास 120 सेंटीमीटर है। ठीक है बच्चों, it takes 500 complete revolution. अब क्या है कि पूरे प्लेन ग्राउंड को हमको क्या करना है, क्वेश्चन को समझिएगा। It takes 500 complete revolution to move once over to level a playground. इस पूरे प्ले ग्राउंड को, इस पूरे प्ले ग्राउंड को लेवल करने के लिए उसको 500 रिवॉल्यूशन लेने पड़ते हैं। 500 टाइम्स जब रोलर घूम जाता है तो पूरे प्लेन ग्राउंड को एक बार उसकी लेवलिंग कर देता है। ठीक है बच्चों, तो अब यहां पर एक चीज बेसिक नॉलेज से समझते हैं, कॉन्सेप्ट से समझते हैं बच्चों।
जैसे कि ये आपके पास एक सिलेंडर मान लो ये आपके पास क्या है, रोलर है, सपोज करो ये आपके पास रोलर है। अब होगा क्या, अगर मैं रोलर को ऐसे रन करता हूं, कहीं पर भी मान लो चला रहे हैं, मान लो ये ग्राउंड है, ग्राउंड पर अगर हम रोलर को ऐसे चला रहे हैं तो एक रिवॉल्यूशन में रोलर कितना एरिया को आपका लेवल कर पाएगा, जितना इस रोलर का कर्व surface area. ठीक है बच्चों, एक रिवॉल्यूशन में रोलर कितने एरिया को आपका कवर कर पाएगा, जितना उसका कर्व surface area, मतलब कि ठीक है सीएसए हो गया। तो अगर हम यही चीज यहां पर समझे, ध्यान से देखते हैं बच्चों, ठीक है, अगर हम यही चीज यहां पर समझे तो इस चीज को ध्यान समझिएगा कि अब क्या करेंगे। जैसे ही हमने क्या किया, रोलर को कवर किया तो 500 रिवॉल्यूशन लिए, तो एक रिवॉल्यूशन में कितना एरिया कवर करेगा, जितना रोलर का कर्व surface area. तो अगर मैं यहां से पूछूं कि मैं रोलर का कर्व surface area क्या आएगा, तो इसका कर्व surface area आएगा 2 इंटू में पाई इंटू में रेडियस हमारे पास 42 है और एच की वैल्यू हमारे पास 120 सेंटीमीटर। सॉल्व करते हैं 2 इंटू में 22 बाई 7 और यहां पर 42 हो गया इंटू में 120 हो गया बच्चों। सॉल्व कर लीजिए यहां पर तो कितना आ जाएगा देखते हैं। तो सॉल्व करने पर बच्चों अगर हम देखें तो बेसिकली सेवन सिक्स जा फोर्टी टू हो गया, ठीक है बच्चों, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये बनेगा ट्वेंटी टू इंटू में twelve into twelve one forty four और एक जीरो और आ गया, ठीक है बच्चों। तो ट्वेल्व इंटू में वन फोर्टी फोर और यहां पर जीरो आ गया। अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ट्वेंटी फोर एट फोर जा एट्टी एट, तो एट आया, कैरी कितना आया बच्चों हमारे पास, एट आ गया। ट्वेंटी फोर फोर जा एट्टी, ट्वेंटी टू फोर जा एट्टी एट, एट्टी एट में अब आपने एट ऐड कर दिया तो नाइनटी सिक्स आया, तो यहां पर सिक्स आया, कैरी आपके पास कितना आया, नाइन आया। ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन, अब यहां पर नाइन अगर आप ऐड करोगे तो कितना बनेगा, थर्टी वन, तो थ्री वन सिक्स एट और यहां पर जीरो। इतने अगर हम बात करें इतने मीटर स्क्वायर बच्चों रोलर का रिवॉल्यूशन आ गया। क्या आ गया बच्चों, ये रोलर का एक कर्व surface area आ गया thirty one thousand six hundred eighty, ठीक है बच्चों। इतने मीटर स्क्वायर तो एक रिवॉल्यूशन में वो लेवल करता है, कितने बच्चों, एक रिवॉल्यूशन, ठीक है। तो ये ये चीज हमको यहां पर निकल के आई। अच्छा, एक चीज यहां पर और गिवन है, अच्छा ये हमको सेंटीमीटर स्क्वायर में है, ध्यान समझिएगा। हमारे पास ये सारी चीजें 84 सेंटीमीटर डायामीटर, 120 सेंटीमीटर, ये सब कुछ सेंटीमीटर में है, तो इसको एक मिनट यहां पर सेंटीमीटर स्क्वायर कर दो। क्या कर दो बच्चों, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब अगर हम ध्यान से देखें, to level whole ground it takes 500 revolution, तो एरिया ऑफ ग्राउंड बच्चों क्या बनेगा, एरिया ऑफ ग्राउंड की अगर हम बात करें तो भाई एक रिवॉल्यूशन में कितना एरिया कवर करता है, 31,680, ठीक है बच्चों, 31,680 और एक रिवॉल्यूशन में सेंटीमीटर स्क्वायर। और अगर देखिए यहां पर टोटल नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन कितने ले रहा है, 500। टोटल नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन कितना ले रहा है, 500। तो बच्चों इतने सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आपका हो जाएगा। अगर आप यहां से आप देखिए 31,680 इंटू में अगर आप 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो 5 8 जा 40, कैरी आया कितना आपके पास 4 आया। 5 6 जा 30, 30 में आपने 5 8 जा 40, 30, 5 6 30, यहाँ पे 34 हो गया, कैरी आपके पास 6, 5 1 जा 5 और 3 8 बन गया बच्चों यहाँ पर, और 5 3 जा 15 ये आ गया, और बाकी के 3 जीरो आपके पास यहाँ पर और आ गए 0 0 0। ठीक है बच्चों, तो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे पास प्लेग्राउंड का एरिया आ गया। और आपको मालूम है कि 1 सेंटीमीटर स्क्वायर होता है हमारे पास 1 अपॉन में 10,000 मीटर स्क्वायर के। क्या होता है बच्चों, 1 अपॉन में 10,000 मीटर स्क्वायर के। तो ये बन गया हमारे पास कितना, ये हमारे पास बन गया आपके पास 1584। अब देखना यहां पर जीरो कैंसिल हो जाएंगे तो मीटर स्क्वायर इतना बच्चों हमारे पास प्लेग्राउंड का एरिया आ जाएगा। कितना आ जाएगा बच्चों, 1584 मीटर स्क्वायर ये प्लेग्राउंड का एरिया आ गया। जल्दी से इसको नोट कर लीजिए आप लोग, ठीक है, ठीक है, सभी बच्चे जल्दी से नोट कर लीजिए। 1584 मीटर स्क्वायर हमको प्लेग्राउंड का एरिया निकल के आ गया। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग मेरे साथ के साथ आप नोट करते ही चल सकते हैं। देखो एक छोटी सी हैबिट अपने अंदर डालो, अगर आप क्लास को देखते हो ना तो क्लास को देखते टाइम पर पहली बात कि कोशिश करो कि टेबल चेयर पर बैठो, ठीक है, टेबल चेयर पर बैठो, ईयरफोन लगा करके बैठो। क्लास के बीच में कमेंट्स को मत पढ़ा करो क्योंकि कमेंट्स आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं। आप सिर्फ और सिर्फ लेक्चर को सुनिए और एक नोटबुक लेकर के बैठिए और जो कुछ भी आपको बताया जा रहा है उसको लिखते जाइए, क्वेश्चन सॉल्व करते जाइए, आपको अपने आप ही सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे और किसी को कोई डाउट नहीं बनेगा। आप ये बात मान के चलिए, ठीक है। और इस तरीके से कंटिन्यूअसली आप अगर ऐसे करते हो तो आपको अपने आप ही सारे कॉन्सेप्ट आ जाएंगे। उसके बाद आपके पास बुक्स है, उन बुक्स से अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, आपके और भी बढ़िया से कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है बच्चों। तो इस क्वेश्चन को नोट कर लिया साथ के साथ 1 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि हमको फाइंड करना था area of playground in metre square, तो सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना होता है तो क्या करते हैं, 1 अपॉन में 10,000, मतलब कि 10,000 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहां पर 10,000 से डिवाइड कर दिया तो 1584 मीटर स्क्वायर हमारा आंसर आया। चलिए move to the next question. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन क्या है बच्चों, what length of tarpaulin, what length of tarpaulin 3 metre wide will be required, ठीक है बच्चों, to make conical tent of height 8 metre and base 6 metre. ठीक है बच्चों, height 8 metre and base 6 metre. Assume that the extra length of the material that will be required for stitching margins and wastage in cutting is approximately 20 centimeter. ठीक है बच्चों, अभी बोल रहा है कि जो एक्स्ट्रा लेंथ रिक्वायरमेंट है ताकि कटिंग वटिंग में जो यूज में आती है वो 20 सेंटीमीटर है आपका। ध्यान से समझिए क्वेश्चन को कि भाई आपने एक तिरपाल का यूज कर, ट्रिपलिन का यूज करके एक टेंट बनाया है, वो भी टेंट कैसा है, कोनिकल टेंट है।
तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर आपके पास इस टाइप का एक कोनिकल टेंट दे दिया जाए, ठीक है बच्चों, इस टाइप का आपको एक कोनिकल टेंट दे दिया जाए, अब इस कोनिकल टेंट को आपको क्या करना है, ट्रिपलिन से, है ना, इसको कवर करना है। क्या करना है बच्चों, ट्रिपलिन से इसको कवर करना है। तो जब आप कवर करोगे तो कितने पोर्शन को कवर करोगे, जितना एक एक कोन का कर्व surface area होगा, ठीक है बच्चों, जितना इस कोन का कर्व surface area होगा उतने ही पार्ट को आप कवर करोगे। तो सिंपल सी बात, एरिया ऑफ ट्रिपलिन, जो हमारे पास ट्रिपलिन है बच्चों, इसका एरिया क्या होगा, जितना इस कोन का कर्व surface area होगा, ठीक है बच्चों। तो यहां पर आपसे क्या पूछ रहा है, what length of material that will be required, ठीक है बच्चों। तो यहां पर हम लिख सकते हैं area of area of tarpaulin, ठीक है बच्चों, equal to curve surface area of conical tent, curve surface area of conical tent, ठीक है बच्चों, कोनिकल टेंट का कर्व surface area, ठीक है बच्चों, area of tarpaulin equal to curve surface area of conical tent, जो कोनिकल टेंट है उसका कर्व surface area, ठीक है बच्चों। तो ये हमें यहां पर एक्चुअल में आपका निकालना है, क्लियर है, curve surface area of conical tent, conical tent का कर्व surface area. आ जाओ बच्चों, तो अब अगर हम यहां पर देखें तो क्या बनेगा, देखना ध्यान से। तो सबसे पहली बात, इस कोन की रेडियस हमारे पास कितनी दे रखी है कि assume that conical tent of height 8 centimetre, इसकी हाइट हमारे पास 8 सेंटीमीटर है, 8 मीटर सॉरी, और radius of base of base radius equal to 6 metre, ये आपके पास 6 मीटर गिवन है। तो अगर मैं यहां पर सी एस ए फाइंड करूं, कर्व surface area, तो क्या बनेगा, सब कर्व surface area फाइंड करने के लिए आपको जरूरत क्या है, आपको पाई इंटू आर इंटू में एल की। अब ये एल कैसे आएगा, ये तो स्लेंट हाइट है बेटा। तो आप अगर ध्यान से देखो तो ये राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म होता है, तो यहां पर जो एल का स्क्वायर होता है वो हमारे पास आपका हाइट हो गई एच स्क्वायर और रेडियस हो गई आर स्क्वायर. तो हाइट मतलब कि 8 का स्क्वायर हमारे पास 64 बन गया, रेडियस आर का स्क्वायर 6 का स्क्वायर 36 बन गया, this will be equal to 100। तो एल स्क्वायर हमारे पास 100 आ गया, तो एल की लेंथ कितनी आ गई बेटा, 10 सेंट, सॉरी जो हमारे पास स्लेंट हाइट ऑफ आपका कोनिकल टेंट आ गया बच्चों, वो कितना आ गया, 10 मीटर आ गया। कितना आ गया बेटा, 10 मीटर। चलिए ये हमारे पास आ गया। अब कर्व surface area फाइंड करते हैं तो पाई की वैल्यू 22/7 यूज कर लो या 3.14 भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, ओके। एंड अगेन रेडियस हमारे पास 6 है बच्चों, रेडियस हमारे पास 6 है, ओके, और ये हमारे पास 10 है, ये हमारे पास 10 है। चलो तो 22/7 इंटू सिक्स इंटू टेन, मैं तो कहता हूं कि भाई जब एक पॉइंट हमारे पास गिवन है तो उसको 3.14 ले लो। तो हमने पाई की वैल्यू क्या ले ली बेटा, pi approximate equal to 3.14, तो इसको मैंने 3.14 ले लिया। चलो मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों, तो क्या बनेगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो कैरी आया आपके पास 2, सिक्स वन जा सिक्स और टू एट हो गया बच्चों, और सिक्स थ्री जा एटीन आ गया। कितना आ गया? एटीन आ गया। ओके, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स वन जा सिक्स और प्लस टू ऐड कर दिया तो ट्वेंटी सिक्स वन जा सिक्स और प्लस एट, सिक्स थ्री जा एटीन और इन टू में आपके पास जीरो। अब दो प्लेसेस के बाद लगा दिया आपने तो ये बन गया आपके पास 188.4। ये आपके पास क्या आ गया बच्चों? 188.4 मीटर स्क्वायर हमारे पास टेंट का कर्व surface area आ गया। ठीक है बच्चों, तो इस टेंट का कर्व surface area आपके पास क्या निकल के आ गया बच्चों? 188.4 मीटर स्क्वायर। कितना आया? 188.4 मीटर स्क्वायर हमारे पास कर्व surface area निकल करके आ गया। क्लियर है यहां पर? ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? चलिए अब अगर हम नेक्स्ट में मूव करते हैं, क्लियर? आइए बच्चों अब हम नेक्स्ट पर मूव करते हैं तो नेक्स्ट से क्या निकल के आ रहा है? 188.4 मीटर स्क्वायर। अब नेक्स्ट पे मूव करते हैं तो तुरंत यहां से अगर आप देखो तो आपको मालूम है एरिया ऑफ ट्रपलिन क्या होगा। एरिया ऑफ टर्पलिन क्या होगा बच्चों? एरिया ऑफ टर्पलिन होगा, इसकी विड्थ आपके पास गिवन है, ठीक है बच्चों, लेंथ आपको निकालनी है, ठीक है बच्चों। तो what will be the assume that extra length of material, ठीक है, तो हमें फाइंड क्या करना है बच्चों? Okay, what length, length find करनी है। तो सपोज करो जो टर्पलिन है उसकी लेंथ एल है, तो आपके पास मालूम है कि एल इंटू में ब्रेड्थ आपके पास थ्री मीटर है, इक्वल टू आपके पास कितना है 188.4। तो लेंथ कितनी आ जाएगी बेटा 188.4 अपॉन में आपके पास थ्री, ठीक है बच्चों। तो ये बन जाएगा आपके पास eight plus one nine, nine plus eight seventeen, seventeen plus four twenty one. चलो थ्री से डिवाइड कर दो तो थ्री सिक्स जा एटीन, ओके थ्री टू जा सिक्स, और उसके बाद आ जाएगा आपके पास थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ठीक है बच्चों। तो सिक्सटी टू और यहां पर आ गया तो सिक्सटी टू पॉइंट एट आपके पास ये आ गया। ओके, अब आपको मालूम है कि जो टोटल लेंथ होगी, जो टोटल लेंथ होगी वो ये दे रखा है कि भाई ये तो आपके पास 62.8 आ गया, लेकिन बोला है कि भाई कटिंग वगैरह में जो एक्स्ट्रा वेस्ट हुआ है ना बच्चों, स्टिचिंग में मार्जिन में जो वेस्टेज हुआ वो आपके पास कितना है 20 सेंटीमीटर। तो टोटल लेंथ में अभी 20 सेंटीमीटर कम रह गया, तो टोटल लेंथ क्या करेंगे 62.8 है, इसमें 20 सेंटीमीटर ऐड करो तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करोगे तो 20 अपॉन में 100 आएगा, ठीक है। सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करोगे तो 20 अपॉन में 100 आएगा, तो मतलब कि क्या बन गया 62.8 प्लस में 0.2 बन गया, तो ये आपके पास 63 मीटर, ये हमारे पास लेंथ ऑफ टर्पलिन आ गई, ठीक है बच्चों। लेंथ ऑफ टर्पलिन हमको कितना आ गया 63 मीटर हमको निकल करके आ गया, क्लियर है? ओके, तो 63 मीटर लेंथ ऑफ टर्पलिन हमको यहां पर निकल करके आपका आ गया। क्लियर है गाइस? जल्दी से बताइए समझ में आया या नहीं आया? 63 मीटर हमारे पास लेंथ ऑफ टर्पलिन यहां पर निकल करके आ गया, क्लियर है? चलिए आगे समझ में 63 मीटर हमारे पास लेंथ ऑफ ट्रिपलिन यहां पर निकल करके आ गया। चलो नोट कर लेना सारे लोग। ओके चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे इस तरीके से सिंपली क्या किया हमने कि कर्व surface area निकाला। आपको बस यही सोचना है कि भाई त्रिपलिन है, तरपलिन है, इसको क्या करना है, इसको हमें टेंट के चारों ओर पर कवर करना है टेंट को इससे। तो ऑब्वियस है कि अगर टेंट को कवर कर रहे हो तो टेंट का शेप कोनिकल है, तो कोनिकल शेप में कवर करोगे तो जितना इसका कर्व surface area उतना हमें तरपलिन की रिक्वायरमेंट होगी। क्लियर है बच्चों? चलिए तो ये चीज हमको यहां से निकल करके आ गया। क्लियर है बच्चों? आइए तो 63 metre is the right answer I think. एक बार जल्दी से नोट कर लो आप लोग। क्लियर? ओके गाइस, चलिए तो I think सभी ने नोट कर लिया होगा। क्लास के साथ के साथ नोट करते चलो, बाद के रखोगे तो प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो मैं तो यही कहूंगा कि क्लास के साथ में अपने साथ ही नोट्स बनाते चलिए, नोट करते चलिए, ठीक है बच्चों, तो आपको ज्यादा आसानी होगी चीजों को समझने में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अब हम बात करेंगे Sphere पर। हमने एक कोनिक, एक कोनिकल सेक्शन की बात कर ली, एक सिलेंड्रिकल की बात कर ली। अब अगर हम बच्चों बात करें Sphere, Sphere क्या होता है आपको प्रीवियस क्लास में भी मैंने दिखाया था कि आपने एक फुटबॉल देखी है, तो फुटबॉल का जो शेप है वो क्या है, स्फेरिकल शेप है, ठीक है बच्चों। तो Sphere कुछ इस शेप का होता है, एक सॉलिड फिगर है आपके पास, ठीक है, बॉल हो गई, फुटबॉल, ये सब स्फेरिकल शेप के होते हैं, ठीक है बच्चों। तो अब अगर हम बात करें एक Sphere का कर्व surface area, ठीक है बच्चों, curve surface area of sphere, sphere का कर्व surface area की अगर हम बात करें तो इसका कर्व surface area क्या होता है बच्चों, मतलब कि कर्व surface area बोलो या डायरेक्टली सिंपल यही बोलो तो फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर, और इसका कर्व surface area बोलो या टोटल surface area दोनों एक ही है। तो डायरेक्टली हम इसको surface area लिख सकते हैं, डायरेक्टली हम इसको surface area लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो इसका कर्व surface area हम लिख सकते हैं surface area, इसका जो surface area होता है बच्चों वो आपके पास फोर पाई आर स्क्वायर के इक्वल होता है। किसके इक्विवेलेंट होता है बच्चों? फोर पाई आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट होता है। तो surface area इसका फोर पाई आर स्क्वायर हो गया। ओके, अब अगर हम बात करें, अगर आपके पास एक हेमीस्फेयर बोला जाए तो हेमीस्फेयर का मतलब क्या हुआ, एक Sphere को आपने बीच से कट कर दिया, ठीक है। हेमीस्फेयर का मतलब क्या हुआ, Sphere को आपने बीच से कट कर दिया। तो बीच से कट कर देने पर जो Sphere बना, हेमीस्फेयर बना, इसको हम क्या बोले, हेमीस्फेयर, ठीक है। तो इसका कर्व surface area की अगर बात करें तो कर्व surface area में आपका ये वाला जितना पोर्शन है ना बच्चों, इसका एरिया आता है, तो ये आपके पास इसका curve surface area two pi r square के, जो कि टोटल surface area जो Sphere का surface area होता है उसका हाफ है। लेकिन अगर इसी हेमीस्फेयर का टोटल surface area आपसे पूछा जाएगा, उसमें बच्चों ये जो आपको ऊपर पर टॉप दिख रहा है ना, इस टॉप का, इस टॉप के एरिया को भी हम इसमें इंक्लूड करेंगे तो टोटल surface area ये टू पाई आर स्क्वायर है, प्लस में आपके पास पाई आर स्क्वायर, तो ये आपके पास थ्री पाई आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट है।
थ्री पाई आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट। ठीक है बच्चों, तो curve surface area, total surface area हमारे पास थ्री पाई आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट निकल करके आ जाता है। ठीक है बच्चों, चलिए तो कर्व surface area क्या हो गया, two pi r square and total surface area हमारे पास थ्री पाई आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट निकल करके यहां पर आ जाता है। ठीक है बच्चों, चलिए तो ये समझ में आ गया, कोई दिक्कत है यहां पर? ओके क्लियर है बच्चों, तो ये हमारे पास निकल करके आपका आ गया। ठीक है, अब अगर हम यहां पर देखें तो अब इस पर बेस्ड क्वेश्चन देखते हैं, जैसे कि क्वेश्चन क्या है, द हॉलो Sphere. एक हॉलो Sphere मतलब कि एक हॉलो Sphere आपके पास शेप है, in which the circus motorcyclist perform his stunts. आपने कुछ इस टाइप का शेप देखा है जिसके अंदर पर सर्कस के जो मोटरसाइकिलिस्ट होते हैं वो एक स्टंट परफॉर्म करते हैं, बड़े अंदर पर चला रहे होते हैं गाड़ी, क्या चला रहे होते हैं, अंदर पर बढ़िया गाड़ी, बाइक, मोटरसाइकिल चला रहे होते हैं। ठीक है, perform his stunts has a diameter seven metre. अब ये जो हमारे पास Sphere है जिसके अंदर वो अपनी बाइक को चलाते हैं, इसका डायामीटर आपके पास सेवन मीटर है। तो अगर मैं इसकी रेडियस की बच्चों बात करूं तो इसकी रेडियस क्या हो जाएगी, इसकी रेडियस सेवन अपॉन में टू मीटर के इक्वल आ जाएगी। कितनी हो जाएगी बेटा, seven by two metre. Find the area available to the motorcyclist for riding. अब आपसे पूछा जाए कि इस राइडर के पास कितना एरिया अवेलेबल होगा फॉर राइडिंग, तो ये मोटरसाइकिल कहां पर चलाएगा, इस स्फेरिकल जो आपके पास हॉलो Sphere है इसके अंदर पर जितना एरिया, जितना इनर कर्व surface area इसका हुआ उस पर ही वो मोटरसाइकिल चला सकते हैं। तो बच्चों find the area available to the motorcyclist for riding, तो कितना अवेलेबल उसके पास एरिया होगा, जितना अंदर का कर्व, जितना अंदर का surface area. तो आपके पास यहां पर क्या आ जाएगा, अगर मैं देखूं surface area, तो surface area बनेगा आपके पास फोर पाई आर स्क्वायर के। क्या बनेगा बच्चों, surface area बनेगा फोर पाई आर स्क्वायर के। तो यहां पर फोर हो गया, पाई की वैल्यू twenty two by seven put कर ली, रेडियस देखो यहां पर सेवन बाई टू इंटू में सेवन बाई टू, तो एक सेवन से एक सेवन हमने कैंसिल कर दिया, टू से ट्वेंटी टू को इलेवन टाइम्स में गया, तो ये बन गया हमारे पास इलेवन इंटू में fourteen, this will be equal to one fifty four. कितना बन गया बच्चों, वन फिफ्टी फोर मीटर स्क्वायर। ये हमारे पास एरिया आ गया जितने में एक मोटरसाइकिलिस्ट क्या कर पाएगा, अपनी मोटरसाइकिल को चला पाएगा। कितना आ जाएगा बच्चों, 154 मीटर स्क्वायर। क्लियर है? तो 154 मीटर स्क्वायर एरिया पे एक मोटरसाइकिलिस्ट इस Sphere के अंदर पर अपनी बाइक को, मोटरसाइकिल को चला पाएगा। ठीक है बच्चों, तो available area for stunt is 154 metre square. One of the most simple question. ठीक है, अब तक के सबसे सिंपल क्वेश्चंस में से एक है। जल्दी से बच्चों नोट करिए, और आई थिंक बिल्कुल आसान है। Surface area four pi r square होता है, रेडियस मालूम थी, डायमीटर सेवन था तो रेडियस सेवन बाई टू रख करके आंसर आ गया। जल्दी से बच्चों नोट कर लो।
हो गया बच्चों? चलिए भाई बहुत ही बढ़िया, इस तरीके से साथ के साथ नोट करते चलो, अपने आप क्लियर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या है? The radius of a spherical balloon, the radius of a spherical balloon increases from 7 centimeter to 14 centimeter as air is being pumped into it. मान लो एक आपके पास बैलून कुछ स्फेरिकल इस तरीके से था। अभी इस स्फेरिकल बैलून की मान लो आपके पास रेडियस कितनी थी बेटा, 7 मीटर थी। अब आपने क्या किया, इसमें एयर पंप करी तो इसका जो हमारे पास वो बन गया, वो अब इतना बन गया। अब कितना बन गया, जस्ट डबल हो गया। अब ये आपके पास इसकी जो रेडियस है वो कितनी बन गई, 14 सेंटीमीटर बन गई। अब इसकी रेडियस कितनी बन गई, 14 सेंटीमीटर। पहले रेडियस को मान लो स्मॉल are, छोटे वाले बैलून की रेडियस 7 कितनी थी, 7 सेंटीमीटर, 7 सेंटीमीटर, ठीक है। और जो बड़ा वाला बैलून बन गया, एयर पंप कर देने से इसकी रेडियस क्या हो गई, 14 सेंटीमीटर हो गई। क्लियर है बच्चों, है ना। अब थोड़ी देर और एयर पुश करेंगे तो बैलून जाएगा फट, इसलिए अब इतनी हवा पुश करनी है, ठीक है बच्चों। आ जाओ। The radius of a sphere, spherical balloon increases from 7 centimeter to 14 centimeter as air is being pumped into it. जैसे जैसे इसमें एयर आपने पंप करी है। Find the ratio. Okay बच्चों, find the ratio of surface areas. आपको surface area का रेशियो बच्चों फाइंड करना है of the balloon in the two cases. ठीक है बच्चों, हमको बैलून का surface area फाइंड करना है दोनों ही केसेस में। ठीक है बच्चों, फाइंड द रेशियो। अच्छा तो बताइए बच्चों, जो पहला वाला बैलून है इसका surface area क्या बनेगा? Find the ratio of surface area. इसका surface area बनेगा 4 इंटू में पाई आर स्क्वायर, और इसका surface area क्या बनेगा, 4 इंटू में पाई कैपिटल आर स्क्वायर। बहुत आसान तरीके से समझना, इनका रेशियो निकालना है, बिल्कुल इजी मैनर में समझो। 4 पाई आर स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, 4 पाई की वैल्यू 22/7, रेडियस आपके पास यहां पर 7 इंटू में 7, 7 से 7 कैंसिल, तो 7 4 जा 28, तो 22 इंटू में आपके पास 28 हो गया। बढ़िया, तो 22, अच्छा इसको इतना ही लिखे रहने दो, मैं तो कह रहा हूं कि इतना करने की जरूरत ही नहीं है, हमको इतना करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर आप सिर्फ इसको ही छोड़ दो तब भी आपका आ जाएगा। देखो तो 4 पाई आर स्क्वायर इस बैलून का surface area हुआ, 4 पाई कैपिटल आर स्क्वायर इसका surface area हो गया। अब देखो हमको फाइंड क्या करना है, इनका कर्व surface area का रेशियो, मतलब कि surface area का रेशियो, दोनों को डिवाइड कर दो ना, दोनों के surface area को डिवाइड कर दो। तो अगर हम ये देखें तो क्या बनेगा बच्चों, ratio, ratio of surface area क्या बनेगा बेटा, दोनों के, तो छोटे वाले से बड़े वाले को कर देंगे तो four pi R square upon में four pi capital R square, four pi से four pi cancel, small R upon capital R का whole square, small R seventeen है, कैपिटल आर फोर्टीन है का होल स्क्वायर, ये बन गया वन बाई टू का होल स्क्वायर, मतलब कि वन बाई फोर। तो वन बाई फोर बच्चों इसका आंसर हो गया। क्या आंसर हो गया इसका? वन बाई फोर इसका आंसर आ गया। तो बच्चों इस क्वेश्चन में अगर हम बात करें surface area, अगर हम देखें तो surface area का रेशियो कितना आ गया, वन बाई फोर निकल करके आ गया। ठीक है बच्चों, surface area का रेशियो यहां पर वन बाई फोर निकल के आ गया। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, तुरंत सॉल्व करिए, चेक कर लीजिए, एकदम परफेक्ट है, क्लियर है। चलो भाई, तो ये हमारे पास surface area का रेशियो निकल करके आ गया और ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं। अब आप सोच रहे हो कि सर टेंथ स्टैंडर्ड में क्या पढ़ाया जाता है जब सब कुछ यही पढ़ रहे हो। बेटा वहां पर कुछ स्टैंडर्ड चीजें आ जाती हैं, जैसे कि आपका कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड फिगर्स आ जाता है। उसके बाद अगर हम बोले जाए तो रिवॉल्यूशन ऑफ सॉलिड आ जाता है कि एक सॉलिड को रिवॉल्व कर दिया। दूसरा आ जाता है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सॉलिड आ जाता है कि आपने क्या कर दिया, ट्रांसफॉर्म कर दिया, एक स्फीयर को मेल्ट करके एक कोन में चेंज कर दिया, या एक कोन को मेल्ट करके स्क्वायर एक रेक्ट एक आपका क्यूब में चेंज कर दिया। तो इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको पढ़ते हो किसमें, टेंथ स्टैंडर्ड में। लेकिन जितने भी क्वेश्चन होंगे सब में यही फॉर्मूले यूज करने हैं, तो फॉर्मूले अच्छे से लर्न कर लेना क्योंकि बाद में यही यूज में आने वाला है। ठीक है बच्चों, चलिए सबको समझ में आ गया क्या आंसर आया, वन बाई फोर इसका आंसर आ गया। चलो भाई नोट कर लो जल्दी से। चलो भाई अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन के आपके पास क्वेश्चन है बच्चों, अ हेमीस्फेरिकल बाउल, एक हेमीस्फेरिकल बाउल है made of brass has inner diameter, inner diameter उसका 10.5 है। ठीक है बच्चों, तो अगर मैं इनर डायमीटर 10.5 है तो इनर रेडियस 10.5 अपॉन में 2 लिख देंगे। क्या लिख देंगे, 10.5 अपॉन में 2 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, find the cost of tin plating it on the inside of the rate. अब आपके पास हेमीस्फेरिकल शेप का है कुछ इस तरीके से, ऐसा ही होगा। अब इनसाइड पर अगर आपको टिन प्लेटिंग करनी है, ठीक है बच्चों, बाउल बाउल है तो बाउल में अगर टिन प्लेटिंग करनी है आपको यहां पर इनसाइड पर ऐसे, यहां पर अगर आपको टिन प्लेटिंग करनी है तो आपको क्या करना है, और it on the inside at the rate of 16 rupees per metre square, 16 rupees यानी कि rupees 16 per metre square, per centimetre square, per centimetre square की कॉस्ट हमको यहां पर दे रखी है। चलिए भाई, तो सबसे पहले अगर इनर साइड पर हमें क्या करना है, इनर साइड पर यहां पर टिन प्लेटिंग करनी है बच्चों, तो यानी कि टिन प्लेटिंग करनी है तो क्या करेंगे, इनर कर्व surface area निकालो। तो इसका अगर हम इनर कर्व surface area निकालें, इनर कर्व surface area, तो क्या बनेगा आपके पास, इनर कर्व surface area, केवल कर्व surface area की बात करेंगे कि बाउल है तो अंदर में जितना पार्ट उस पर प्लेटिंग करनी है। तो ये बनेगा आपके पास टू पाई आर स्क्वायर के। क्या बनेगा बच्चों? टू पाई आर स्क्वायर के। चलो भाई टू रख दिया यहां पर, पाई की value twenty two by seven, radius कितनी है टेन पॉइंट फाइव, ओके, अपॉन में टू इंटू में आपके पास टेन पॉइंट फाइव अपॉन में टू। चलिए भाई यहां पर पॉइंट हटाया जीरो बन गया, यहां पर पॉइंट हटाया जीरो बन गया। आओ सॉल्व करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले अगर आप यहां पर देखें तो सेवन वन जा सेवन और सेवन फाइव जा आपके पास कितना बनेगा थर्टी फाइव, तो यहां पर फिफ्टीन आ गया। क्लियर है बच्चों? चलिए फाइव से डिवाइड किया तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी आ गया। क्लियर है बच्चों? फिर यहां पर देखो टू से डिवाइड किया तो टू आ गया, टू से डिवाइड किया तो यहां पर इलेवन आ गया। ठीक है, तो इलेवन और थ्री बचा। यहां पर देखते हैं बच्चों ये बना फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो यहां पर आपके पास फोर आ गया। हमारे पास कितना बचा बच्चों, इलेवन इंटू में आपके पास ट्वेंटी वन अपॉन में आपके पास कितना बन गया, हमारे पास फोर बन गया। तो इलेवन का मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन से करोगे तो कितना आएगा, ये आपके पास आएगा, यहां पर टू रहा, यहां पर वन रहा और टू प्लस वन आपके पास थ्री, तो two thirty one by four कितना आ जाएगा बच्चों, two thirty one by four centimetre square. ठीक है, तो सबसे पहली बात हमारे पास क्या आ गया बच्चों, two thirty one point four sorry two thirty one upon four centimetre square हमारे पास क्या आ गया, इनर कर्व surface area आ गया। क्या आ गया बेटा, इनर कर्व surface area हमारे पास टू थर्टी वन। ठीक है, ओके सही है, यहां पर कोई दिक्कत तो नहीं है ना। चलो फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, ट्वेंटी वन और यहां पर फोर आ गया, twenty one by four, seven one जा वन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। ठीक है बच्चों, तो यहां से ये सारी चीजें निकल के। अब देखना, अगर आप देखो तो रेट क्या गिवन है, प्लेटिंग का जो रेट है वो सिक्सटीन रुपीज पर हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट क्या है, सिक्सटीन रुपीज है। तो वन सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट क्या होगी, सिक्सटीन अपॉन में आपका हंड्रेड, कितना बनेगा, सिक्सटीन अपॉन में हंड्रेड रुपीज। तो बताएं टोटल कॉस्ट बच्चों यहां पर क्या निकल के आएगी। टोटल कॉस्ट की अगर हम बात करें तो ये हमारे पास एरिया है तो two thirty one by four into में सिक्सटीन अपॉन में हंड्रेड, तो सिक्सटीन से किया सिक्सटीन फोर जा ट्वेंटी फोर आ गया बच्चों, फोर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फोर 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 जा सिक्सटीन, तो ये बन गया फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा आपके पास ट्वेल्व बन गया बच्चों, और फोर टू जा एट और वन यहां पर नाइन आ गया। कितना आ गया बच्चों, ओके तो ये बन गया आपके पास फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व और फोर टू जा एट वन नाइन, और अपॉन में आपके पास कितना आ गया बच्चों हंड्रेड। अगर मैं यहां से डिवाइड करता हूं तो कितना आता है नाइन पॉइंट टू फोर रुपीज। कितना आता है बच्चों, नाइन पॉइंट टू फोर रुपीज हमारे पास कॉस्ट ऑफ प्लेटिंग निकल करके आ गई। जल्दी से नोट कर लीजिए एक बार।
एक सेकेंड, यहां पर कुछ और भी है क्या? ठीक है, a spherical bowl made up of brass has inner diameter 10.5। ठीक है बच्चों, ओके। फाइंड द, एक बार वापस से क्रॉस चेक कर लेते हैं। Find the cost of tin plating it on the inside at the rate of 16 rupees per 100 centimetre square. ठीक है बच्चों, तो यानी कि यहां पर एक बार सॉल्व कर लो, तो इसका हमारे पास अंदर पर जो एरिया आएगा वो टू पाई आर स्क्वायर बन गया। तो टू इंटू में पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं पूरी कैलकुलेशन बच्चों। तो यहां पर कितना बन गया, टू इंटू में ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये टेन पॉइंट फाइव अपॉन में आपका, अच्छा पॉइंट हटाया तो ट्वेंटी बन गया, तो one hundred five point twenty, one hundred five point twenty, clear है। इसी को हमने सॉल्व किया तो सेवन वन जो सेवन बन गया बच्चों, ओके, सेवन वन जो सेवन और सेवन फाइव जो थर्टी फाइव। ठीक है बच्चों, सेवन वन जो सेवन, सेवन फाइव जो थर्टी फाइव, फिफ्टीन आ गया। फाइव थ्री जो फिफ्टीन, फाइव फोर जो ट्वेंटी, तो थ्री बाई फोर आ गया। और ये बन गया थ्री टू, टू फोर जो टू, टू जो फोर, तो टू से इलेवन, यहाँ पर इलेवन आ गया। यहाँ पर आपके पास थ्री अवेलेबल है। I think यहाँ पर हमने कुछ मिस कर दिया ना, ओके, यहाँ पर हमने थ्री मल्टीप्लाई करना भूल गए, रुक जाना बेटा, यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई करना हम भूल गए। ठीक है, रुकना रुकना रुकना, यहाँ पर थ्री, ये जो थ्री था ये मिस हो गया है, इस थ्री से मल्टीप्लाई और करना पड़ेगा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। थ्री से मल्टीप्लाई और करना है तो यहां पर मान के चलो इनटू में थ्री आपके पास और है, तो कुल मिलाकर के जो भी आपके पास आया है इसमें थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, जो भी कॉस्ट तुमने निकाली है बेटा इसमें कुल मिलाकर के थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो 9.24 इंटू में थ्री करके देख लो तो कितना आएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व आ गया बच्चों, थ्री टू जा सिक्स प्लस वन सेवन आ गया, ओके, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ओके बच्चों ट्वेंटी सेवन पॉइंट सेवन टू इतने रुपीज आ गए। ठीक है बच्चों, कॉस्ट चेंज कर लेना क्योंकि मैंने यहां पर थ्री को मिस कर दिया था, ये थ्री रह गया था, तो थ्री का मल्टीप्लाई और होगा तो twenty seven point seven two rupees ये हमारे पास टोटल कॉस्ट आ गई। अब ठीक है, एक बार वापस से क्रॉस चेक कर लेना। ठीक है बच्चों, क्रॉस चेक करिए जल्दी से, हो गया, सिंपल है, आ गया आंसर। I think मैंने वहां पर थ्री मिस कर दिया था ना, उसकी वजह से डिफरेंस आ रहा था। मुझे लगा कि आंसर शायद 27.72 था जिसकी वजह से चेंजेस आ रहे थे। चलिए बच्चों, तो आंसर लास्ट में ठीक कर लेना, थ्री से मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, तो ये थ्री से मल्टीप्लाई होगा क्योंकि थ्री मल्टीप्लाई करना भूल गए थे, तो पूरे में थ्री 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 मल्टीप्लाई करते चले जाओ तो यहाँ पर 27.72। तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन आपके पास surface area के कंप्लीट होते हैं, जिसमें हमने कोन, हेमिस्फीयर, Sphere इनके surface area पर बात करी। चलिए बच्चों, तो अब जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम पढ़ेंगे आपका वॉल्यूम ऑफ सॉलिड फिगर्स, जो भी सॉलिड फिगर्स है उनके वॉल्यूम कैसे फाइंड करते हैं, वॉल्यूम पर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, और तब तक के लिए good bye to all of you.